नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 18 नवंबर 2022 के डेली News Analysis और EditorialAnalysis में आपका स्वागत है। कौन-कौन सी न्यूज़ है? एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ ये है कि कॉलेजियम सिस्टम को हटाने के लिए एक जो रिव्यू पिटीशन फाइल हुई है, इसको लिसन करेगा सुप्रीम कोर्ट। और शायद इस बात के ऊपर भी बहस होगी कि जो 99 संविधान संशोधन के through national judicial appointment commission आया गया था, इसको रिवाइव किया जाएगा। तो ये न्यूज़ क्या है, इसको हम लोग देखेंगे। राजीव गांधी के जो कन्विक्ट्स को अभी रिसेंटली 6 कन्विक्ट्स को रिलीज किया था और फिर एजी पेरियावलन को जो मई 2022 में सुप्रीम कोर्ट ने रिलीज किया था, उसके अगेंस्ट रिव्यू की बात की है केंद्र की सरकार ने। इसको देखेंगे। इंक्वायरी को पॉलिटिकल राइवलरी के नाम पे क्वैश नहीं किया जा सकता, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने बोला है। आंध्रा हाई कोर्ट के लिए एक सेटबैक है। ये क्या है, इसको देखेंगे। दुनिया भर में राइनोसेरोस के हॉर्न्स की ट्रैफिकिंग बहुत ही इंप्यूनिटी और डेयरिंग तरीके से हो रही है, बिना किसी डर के, करप्ट एलिमेंट के साथ मिलके। ये क्या है देखेंगे। इंडिया इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर्स में बहुत आगे बढ़ सकता है, इसकी बात करेंगे। फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने NIIF national investment and infrastructure framework को बोला है कि भाई प्राइवेट कैपिटल से इंफ्रास्ट्रक्चर में आप थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट लेके आइए। एडिटोरियल्स में ओपेक पॉलिटिकल फाइनेंसिंग को लेके एक एडिटोरियल्स है। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के लेके एक एडिटोरियल है, इसको यहाँ पे देखेंगे। फिर डोनाल्ड ट्रंप, ये जो अमेरिका की पॉलिटिक्स, इसमें डोनाल्ड ट्रंप इस समय पे कितने रेलेवेंट, इसके बारे में एक आर्टिकल है। और ट्रेड के रिस्पेक्ट में आर्टिकल है, ये जो एक्सपोर्ट्स अभी घटे हैं पिछले महीने, इसके कंटेक्स्ट में एक आर्टिकल है, इसके बारे में हम लोग देखेंगे। तो इतने हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए। इंस्टाग्राम पे आपसे जुड़ता हूँ, Telegram Group पे आपको लेक्चर की नोटिफिकेशन और पीडीएफ दोनों मिल जाएगी। ज्यादा से ज्यादा लोग लेक्चर को शेयर करें। Word of the day, by the skin of your teeth, मतलब बेयरली मैनेज करना। ऑडिशन के गेट्स बंद होने वाले थे और ऑडिशन की डांस टीम बिल्कुल ऐन समय पे गेट के अंदर घुस गई, तो इसको आप बोलोगे by the skin of your teeth. पहली news, GS paper 2 judiciary, supreme court agrees list PR for collegium system review. देखिए कॉलेजियम सिस्टम होता क्या है और ये आया कब था? 1993 में सुप्रीम कोर्ट की एक 9 जज की बेंच ने ये बोला कि हाँ भाई सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम के थ्रू ही जजेस के अपॉइंटमेंट होंगे। तो चाहे आप सुप्रीम कोर्ट के जजेस का अपॉइंटमेंट हो, चाहे हाई कोर्ट के जज का अपॉइंटमेंट हो, वो कॉलेजियम के थ्रू ही होता है। पहले कॉलेजियम में सीजेआई यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की चलती थी, लेकिन अब कॉलेजियम में सीजेआई तो होता ही है और उसके अलावा सुप्रीम कोर्ट के 4 मोस्ट सीनियर जजेस होते हैं और वो कंसेंसस के साथ डिसीजन लेते हैं। और जब हाई कोर्ट के जजेस का अपॉइंटमेंट करना होता है तो हाई कोर्ट का कॉलेजियम बनता है, हाई कोर्ट के सीनियर मोस्ट जजेस नाम रिकमेंड करते हैं, वो नाम फिर सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम के पास जाते हैं। सुप्रीम कोर्ट का कॉलेजियम जब उनको अप्रूव करेगा तब वो सरकार के पास जाएंगे और फिर सरकार जजेस का अपॉइंटमेंट करेगी। कॉलेजियम सिस्टम की एक खामी जो सरकार हमेशा पॉइंट आउट करती है वो ये है कि भाई जो जुडिशरी है, जुडिशरी मतलब सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट अपना कॉलेजियम बना के नाम रिकमेंड करेंगे, ये जो नाम रिकमेंड होंगे उन्हीं में से किसी एक को सरकार एज अ जज अपॉइंट कर सकती है। मतलब सरकार के ऊपर यह बाध्यता है कि कॉलेजियम द्वारा अपॉइंट किए गए, मतलब नॉमिनेट किए गए नामों को ही वो अपॉइंट कर सकते हैं। अगर मान लो सरकार या फिर आप कह लीजिए कॉलेजियम किसी एडवोकेट को नॉमिनेट करता है कि हाँ भाई इसको सुप्रीम कोर्ट का या हाई कोर्ट का जज बनाओ, तो उस केस में इंटेलिजेंस ब्यूरो के द्वारा एक प्रिलिमिनरी इंक्वायरी कंडक्ट करवा सकती है सरकार, इससे ज्यादा कुछ नहीं। और अगर कोई जज, हाई कोर्ट का जज सुप्रीम कोर्ट में नॉमिनेट हो रहा है तो उस कंटेक्स्ट में इंटेलिजेंस ब्यूरो वाली इंक्वायरी भी नॉर्मल कर होती नहीं है। अब बात यहाँ पे दोस्तों ये है, सरकार को इस बात से प्रॉब्लम है कि भैया हमारा देश एक अकेला ऐसा देश है जहाँ पे जजेस का अपॉइंटमेंट खुद जज कर रहा है, सरकार का कोई रोल नहीं है। देखिए यहाँ पे जो यूनियन मिनिस्टर ऑफ लॉ है किरण रिजिजू साहब, वो क्या बोल रहे हैं, nowhere in the world except India is there a practice that जजेस अपॉइंट their brother as जजेस। मतलब कि दुनिया में कहीं ऐसा नहीं होता कि जज ही जज को अपॉइंट कर रहा हो। जी हाँ दोस्तों, यूएस में भी अगर आप देखोगे तो एग्जीक्यूटिव ही जज को अपॉइंट करता है। तो इस कंटेक्स्ट में the petition in person advocate Mathews J Nedumpara और कुछ और लॉयर्स पहुँचे हैं और ये बोला है कि भाई अक्टूबर 2015 में जो कॉन्स्टिट्यूशन बेंच जजमेंट आया था जिसमें ये बोला गया था कि ninety ninth constitutional amendment act unconstitutional है, ये जजमेंट गलत था। सरकार के पास भी यहाँ पे इक्वल ताकत होनी चाहिए जजेस के अपॉइंटमेंट में। देखिए नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन के ऊपर ये इल्जाम लगाया गया था कि सरकार ने एक प्राइमरी रोल ले लिया है, जुडिशरी का भी रोल है, लेकिन जुडिशरी से ज्यादा इंपॉर्टेंट सरकार का रोल है सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस के अपॉइंटमेंट ने। सुप्रीम कोर्ट ने फाइनली इस ninety nine constitution amendment act को अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोल दिया। अब इससे दोस्तों होता क्या है, एक तो प्रॉब्लम यह है कि कॉलेजियम सिस्टम में जजेस उनको अपॉइंट किया जाता है जो कि सीनियर है। अब जब आप सीनियरिटी के बेसिस पे जजेस का अपॉइंटमेंट करते हो तो मेरिटोक्रेसी वाला एलिमेंट गायब हो जाता है, समझ गए? मतलब जो पहले के बैच में जज बना होगा, जो बाद में जज बना होगा, तो बाद वाला कितना भी एफिशिएंट उससे फर्क नहीं पड़ता, जो उससे सीनियर है वो सीनियर ही यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट का जज बनेगा। एक तो ये बड़ी परेशानी है। तो होता यह है कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जो नए नए लॉयर्स बने हैं जो कि काफी काबिल होते हैं, उनके जो चांसेस होते हैं अर्ली एज में हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के जज बनने के, वो चांसेस थ्वार्ट हो जाते हैं। इसलिए यहाँ पे जो एडवोकेट वगैरह है वो भी जोर मार रहे हैं कि सरकार के पास ताकत होनी चाहिए सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस अपॉइंट करने की, एटलीस्ट जुडिशरी के बराबर रोल होना चाहिए। कॉलेजियम सिस्टम में क्या होता है कि कौन अपॉइंट होगा ये पहले कॉलेजियम मतलब खुद जजेस डिसाइड करेगा और उसके बाद जो नाम की लिस्ट आएगी उसमें से सरकार किसी एक को अपॉइंट कर सकती है, तो वो काम थोड़ा गड़बड़।
तो अगर जज ही जज को अपॉइंट करेगा तो नेपोटिज्म, फेवरेटिज्म जैसे चार्जेस लगेंगे। इसी कंटेक्स्ट में अगर आप देखो तो पेटिशनर यहाँ पे बोल रहा है कि सरकार को, अपोजिशन को, एनजेएसी को रिस्टोर करना चाहिए और 99th constitution amendment act को जो हटाया गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, उस एनजेएसी को रिवाइव करिए आप। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया, कॉलेजियम सिस्टम इंस्टीट्यूट किया गया था 1993 में थ्रू अ नाइन जज बेंच। शुरुआत में सीजीआई की चलती थी कॉलेजियम सिस्टम में, उसके बाद कंसेंसस से चीजें होने और collegium system of appointment of जजेस से हुआ ये कि equal opportunity for thousands of lawyers चली गई, क्योंकि जब जज ही जज को अपॉइंट करेगा तो ज्यादातर सीनियरिटी के बेसिस पर अपॉइंटमेंट होगा, जो वकीलों के जज बनने के चांसेस थे वो यहाँ पे मिनिमाइज हो। फिर अगला GS paper two judiciary government policies. केंद्र की सरकार ने बोला है कि रिसेंटली ये जो सुप्रीम कोर्ट ने राजीव गांधी के कन्विक्ट्स को छोड़ा है, यहाँ पे केंद्र की सरकार से जो डिस्कशन नहीं किया वो गलत किया और उसके चलते गलत तरीके से यहाँ पे डिसीजन दिया गया। देखिए, former prime minister Rajiv Gandhi ji का असैसिनेशन हुआ था 1991 में। इसके चलते एजी पेरियावलन को मई 2022 में छोड़ा गया और उसके बाद छह और कन्विक्ट्स को भी रिसेंटली छोड़ा गया। ठीक है, एजी पेरियावलन को जब 2022 में छोड़ा गया था, उसके बाद यहाँ पे छोड़ने की पिटीशन किसने किसने फाइल की? नलिनी और रविचंद्रन ने। बाद में चारों कन्विक्ट्स ने पिटीशन फाइल की सुप्रीम कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने इनको छोड़ दिया। बड़ा प्रॉब्लम है यहाँ पे। सुप्रीम कोर्ट ने छोड़ते वक्त जो जस्टिस गवई थे और नागरत्ना जी थे, इन्होंने बोला कि अपने इनकार्सरेशन मतलब जेल के समय पे इन इंडिविजुअल्स ने सेटिस्फैक्टरी कंडक्ट दिखाया है, post graduate degree, diploma degree जीती है, तो ठीक है, अब इनको अब छोड़ देना सही है। प्रॉब्लम दोस्तों यहाँ पे है, केंद्र की सरकार का यह बोलना है कि भाई देखिए, पर्टिकुलरली इन आतंकवादियों ने किया क्या था, एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर को मारा था। तो अगर ये फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर को मार रहे हैं तो इनका जो क्राइम है उसके इंटरनेशनल रेमिफिकेशंस है, और जब इंटरनेशनल रेमिफिकेशंस की बात आ जाती है तब पूरा पूरा डोमेन किसके पास आ जाता है? Under the sovereign powers of the Union of India. उसके बाद ये जो छह नेशनल्स को अभी छोड़ा गया है, छह लोगों को, उसमें से चार श्रीलंकन नेशनल्स हैं, तो फॉरेन मिनिस्ट्री का रोल आ गया यहाँ पे। तो जब आप एक फॉरेन नेशन के टेररिस्ट को रेमिशन देते हो तो केंद्र की सरकार से बिना डिस्कस किए आपने कैसे रेमिशन दे दिया? खासकर जब क्राइम ये है कि वो श्रीलंका से इंडिया के अंदर आए थे देश के फॉरेन फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर को मारने के लिए। तो अपने आप में मैटर बहुत सेंसिटिव था, इंडिया के लिए पैरामाउंट इंपॉर्टेंस का था, इंडिया के public order, peace, tranquillity, criminal justice, इसका इसका लेना देना था। तो यहाँ पे ओवरऑल बिना भारत सरकार के डिस्कस किए अगर आपने डिसीजन सुनाया है तो ये एक प्रोसीजरल लैप्स है, इससे मिसकैरेज ऑफ जस्टिस हुआ है। तो केंद्र की सरकार यहाँ पे क्या सबमिट हो रही है?
This procedural lapse on the part of petitioners resulted in non-participation of Union of India in subsequent hearings of the case and absence of Union of India's assistance to the Supreme Court while adjudication of the matter had resulted into admitted and glaring breach of principles of natural justice and has in fact resulted in miscarriage of justice. मतलब कि जब इन पेटिशनर्स, कौन-कौन से पेटिशनर्स हैं यहाँ पे, तो नलिनी, रविचंद्रन, जयकुमार, सुथेंद्र थिराज अलियास संथन, मुरुगन और रॉबर्ट प्यास, जब इन्होंने अपनी पिटीशन फाइल की तो उन्होंने यूनियन ऑफ इंडिया को पार्टी नहीं बनाया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट को यूनियन ऑफ इंडिया को पार्टी बनाना चाहिए था, क्योंकि ये जो पर्टिकुलर मैटर है this concerns Union of India, this concerns the security and safety of Union of India. तो यूनियन ऑफ इंडिया को आपने पार्टी नहीं बनाया, आपने प्रोसीजरल लैप्स किया है। इस प्रोसीजरल लैप्स के चलते आपने प्रॉपर तरीके से सही जस्टिस नहीं दिया है, मिसकैरेज हुआ है जस्टिस का, नेचुरल जस्टिस यहाँ पे नहीं हुआ है। इसीलिए ओवरऑल इस ऑर्डर को फिर से हियर करिए या रिवर्स करिए, ये यहाँ पे केंद्र की सरकार बोल रही है। तो ये न्यूज देखी हमने। Next GS paper 2, judiciary, Indian politics, political rivalry alone can not be a ground to quash inquiry. ठीक है, अच्छा ये जो राजीव गांधी के कन्विक्ट्स को छोड़ने के अगेंस्ट जो सेंटर ने गुहार की ना, ऑफिशियली केंद्र की सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में बोला है कि आप अपने ऑर्डर को रिव्यू करो। सुप्रीम कोर्ट रिव्यू करता है नहीं करता है वो एक अलग बात है। अब आ जाते हैं आंध्र प्रदेश की पॉलिटिक्स में। अमरावती लैंड स्कैम हुआ था, आपको पता है जब आंध्र प्रदेश से तेलंगाना अलग हुआ तो आंध्र प्रदेश की कैपिटल बनाने की बात हुई अमरावती की। उस समय पे टीडीपी की सरकार थी, तेलुगु देशम पार्टी की। ठीक है, फिर आई भाई यहाँ पे सरकार किसकी, जगन मोहन रेड्डी की। जगन मोहन रेड्डी ने बोला कि एक कैपिटल नहीं तीन कैपिटल होंगी। लेकिन शुरुआत में टीडीपी की सरकार के समय पे अमरावती में लैंड को लेके काफी डिसीजंस लिए गए, बहुत सारे फार्मर से लैंड वगैरह खरीदे गए। तो ये बोला जाने लगा कि भाई एक पूरा का पूरा अमरावती लैंड स्कैम हुआ, मैं स्कैम में एंट्री नहीं मार रहा हूं। कुल मिला के ओवरऑल हुआ ये कि जब जगन मोहन रेड्डी की सरकार आई तो जून 2019 में जगन मोहन रेड्डी ने एक नोटिफिकेशन इशू किया जिसके थ्रू एक कैबिनेट सब कमेटी बनाई गई। इस कैबिनेट सब कमेटी का काम यह था कि तेलुगु देशम पार्टी की जब सरकार थी उसने जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शंस लिए, जो भी मेजर पॉलिसीज प्रोजेक्ट्स को इनिशिएट किया, जो भी प्रोग्राम्स चलाए, इंस्टीट्यूशंस खोले, उनका हम रिव्यू करेंगे, एक हॉलिस्टिक रिव्यू करेंगे, ये जगन मोहन रेड्डी की सरकार ने बोला। इसके लिए कमेटी बना दी। कमेटी की रिपोर्ट आई 27 दिसंबर 2019 को और इस कमेटी ने बताया कि सेवरल प्रोसीजरल, लीगल और फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज और फ्रॉडुलेंट ट्रांजैक्शंस देखे गए हैं बहुत सारे अलग-अलग प्रोजेक्ट्स में जो कि capital region development authority region Amaravati में आते थे।
तो इसको लेके 21 फरवरी 2020 को जगन मोहन रेड्डी की राज्य सरकार ने एक और नोटिफिकेशन निकाला और बोला कि हम एक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम एसआईटी बना रहे हैं जो कि इंक्वायर करेगी, रजिस्टर करेगी, इन्वेस्टिगेट करेगी और कंक्लूड करेगी इन्वेस्टिगेशंस को। और ऑब्वियस सी बात है, ऐसा बोला गया कि यहाँ पे वाईएसआर पार्टी की जो सरकार है वो तेलुगु देशम पार्टी के लीडर्स को टारगेट कर रही है। अभी तेलुगु देशम पार्टी के लीडर्स चले गए आंध्रा हाई कोर्ट में। आंध्रा हाई कोर्ट ने स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम के ऊपर एक स्टे लगा दिया, एक रोक लगा दिया। मतलब जगन मोहन रेड्डी की सरकार के ऊपर एक रोक लगा दी कि आप भाई ये इंक्वायरी नहीं कर सकते। तो जगन मोहन रेड्डी नाराज हो गए। मैं आपको बता दूं, जगन मोहन रेड्डी के खुद के ऊपर बहुत सारे करप्शन चार्जेस चल रहे हैं, ठीक है। तो जब वाईएसआर ने, मतलब ये जो जगन मोहन रेड्डी हैं, इन्होंने जब ओवरऑल एक कह लीजिए कि इन्वेस्टिगेशन शुरू कराई टीडीपी के अगेंस्ट, टीडीपी हाई कोर्ट में गई, आंध्रा, आंध्रा हाई कोर्ट ने इन्वेस्टिगेशन रोक दी। तो उसके बाद जगन मोहन रेड्डी साहब क्या बोल रहे हैं, The entire process was extremely fair. The state was proceeding in a very, very cautious manner. The committee report suggested major manipulation and systematic inclusion of TDP leaders into the land. SIT was constituted to look into financial irregularities. It was impossible for the High Court to interfere at a pre-investigation stage. How could the High Court interfere on the petition of busy bodies? मतलब वाईएसआर, ये जो, अ, जगन मोहन रेड्डी की सरकार है, ये प्रॉपर तरीके से कमेटी बना के इन्वेस्टिगेशन कर रही है। अभी प्री इन्वेस्टिगेशन स्टेज चल रहा है। इस लैंड स्कैम में टीडीपी के लीडर्स का क्या रोल है, हम इसको इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, किसी को अरेस्ट नहीं किया है, कुछ लफड़ा नहीं किया है, तो कौन से बेसिस पे आंध्र प्रदेश की हाई कोर्ट इन्वेस्टिगेशन में इंटरफेयर कर रही है? और इस बात को लेके सुप्रीम कोर्ट पहुँच गए जगन मोहन रेड्डी साहब। सुप्रीम कोर्ट में मिलॉर्ड मिलॉर्ड शुरू हुआ। जगन मोहन रेड्डी साहब की वाईएसआर कांग्रेस पार्टी ने अपने व्यू पॉइंट दिए। उसके बदले में काउंटर एफिडेविट आएगा किसकी तरफ से? टीडीपी की तरफ से। टीडीपी यहाँ पे क्या बोल रही है? टीडीपी के बिहाफ पे जो उनके, अ, लॉयर है मिस्टर रमैया, उन्होंने बोला कि भाई टीडीपी रिजाइम के अगेंस्ट रिवेंज लेने की कोशिश कर रहे हैं जगन मोहन रेड्डी। मतलब जगन मोहन रेड्डी ने जो भी सब कमेटी और एसआईटी बनाई है, ये टीडीपी रिजाइम के मिनिस्टर्स के अगेंस्ट बदला लेने के लिए बनाई है, जो कि टीडीपी रिजाइम के मिनिस्टर्स ने खुद जगन मोहन रेड्डी के करप्शन को सामने लेके आया है। तो हमारे खिलाफ पॉलिटिकल ब्लेम गेमिंग चल रही है, हमारे खिलाफ पॉलिटिकल वेंडेटा रिवेंज चल रहा है, ये गड़बड़ कर रहे हैं जगन मोहन रेड्डी। तो इस कंटेक्स्ट में तो ये जो आंध्र प्रदेश ने इंक्वायरी को क्वैश किया था, ये सही नहीं है। आंध्र प्रदेश की हाई कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ये बोल रहा है कि ठीक है भाई, अगर एक सरकार आई है और वो पुरानी सरकार के करप्शन को इन्वेस्टिगेट कर रही है तो पॉलिटिकल राइवलरी बोल के उस इंक्वायरी को क्वैश नहीं किया जा सकता। मतलब कहीं ना कहीं जगन मोहन रेड्डी के फेवर में बात की है सुप्रीम कोर्ट ने। फिर next GS paper 2, India can be a sizeable player in electronics, Indian economic growth and development में काम आएगा। तो union ministry for state and electronics and information technology Rajeev Chandrasekhar साहब ने बोला है कि इंडिया के पास एक बड़ा स्कोप है कि एक साइजेबल प्लेयर बन सकता है इलेक्ट्रॉनिक्स और सेमीकंडक्टर प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग में।
ये जो दुनिया की China plus one diversification strategy है, इसका एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट पार्ट बन सकता है इंडिया। ये मिनिस्टर साहब ने कब बोला? At the twenty fifth edition of the Bengaluru Technology Summit Karnataka annual tech exposition. क्या बोला मिनिस्टर साहब ने? We are well positioned to become a trusted global partner under China plus one strategy and hopeful of becoming part of global value chains for logic semiconductors, chipsets and other electronic products. Electronic और सेमीकंडक्टर प्रोडक्ट की इंडस्ट्री आज पूरी दुनिया में 1.5 ट्रिलियन डॉलर्स की है, मतलब आप कह लो 1500 बिलियन डॉलर्स की है, जिसका 75% तो केवल अकेले चाइना के पास है। पिछले 20 सालों से इलेक्ट्रॉनिक्स और सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग में चाइना की ऑलमोस्ट एक मोनोपोली सी चल रही है और उस मोनोपोली को तोड़ने की कोशिश दुनिया चल रही कर रही है और उसमें इंडिया एक मेजर रोल प्ले कर सकता है। China plus one diversification plan क्या है कि भाई देखिए, दुनिया भर की इकोनॉमीज और दुनिया भर के इन्वेस्टर्स ये नहीं चाहते कि हम अकेला चाइना के ऊपर डिपेंडेंट रहें, चाइना में अपनी फैक्ट्रीज खोलें, चाइना से अपने क्रिटिकल इंपोर्ट्स मंगवाएँ। तो बेटर ये रहेगा कि चाइना प्लस वन स्ट्रेटजी के अंदर चाइना के साथ साथ कुछ और हमारे पास कंट्री हो, एटलीस्ट एक तो हमारे पास ऐसा रिलायबल पार्टनर हो जहाँ पे हम इन्वेस्ट कर सकें और जहाँ से अपने की इंपोर्ट्स को हम मंगवा सकें। तो उस कंटेक्स्ट में प्लस वन में अगर इंडिया अपनी जगह बना पाता है तो बहुत बेहतर होगा और इंडिया इसकी पूरी कोशिश कर रहा है। ओके, अगर आप देखो तो कंट्री का जो इलेक्ट्रॉनिक और सेमीकंडक्टर प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है, इसने क्वांटम ग्रोथ रजिस्टर की है पिछले एक डिकेड में। अब चंद्रशेखर साहब की बात सही है, लेकिन एक डिकेड पहले हमारा semiconductor sector virtually non existent था, तो ग्रोथ तो हमें बड़ी यहाँ पे नजर आएगी। ओके, 2014 में 92% जो मोबाइल डिवाइसेस कंट्री में बिकते थे वो इंपोर्टेड होते थे, लेकिन 2022 में कंट्री में बिकने वाले 97% मोबाइल डिवाइसेस इंडिया के अंदर बने हैं, ऐसा बोल रहे हैं मिनिस्टर साहब। फिर ऐसा यहाँ पे बताया जा रहा है कि 2014 में जो कंट्री का इलेक्ट्रॉनिक्स इकोसिस्टम था, जिसमें मैन्युफैक्चरिंग, डिजाइन, इनोवेशन, प्रोडक्शन सब आता है, वो था लगभग 10 बिलियन डॉलर, और ये पहुँच चुका है 2022 में 75 बिलियन डॉलर पे, और 2025-26 तक पहुँच जाएगा 300 बिलियन डॉलर पे। इलेक्ट्रॉनिक्स और सेमीकंडक्टर सेक्टर में अगर आप कह लो 66% एफडीआई जो टोटल आई है अब तक पिछले 3 सालों में आई है। इंडिया का जो सेमीकंडक्टर मिशन है, जो कि डिजिटल इंडिया कॉर्पोरेशन के एक स्पेशलाइज्ड बिजनेस डिवीजन की तरह काम करता है, इस बात पे स्पेशली फोकस कर रहा है कि इंडिया में सेमीकंडक्टर और इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री की ग्रोथ हो। तो ये सब बातें ओवरऑल यहाँ पे बताई जा रही हैं। Next GS paper 3, biodiversity poaching, rhino horns trafficked with impunity. देखिए यहाँ पे क्या हुआ है, 2017 के बाद वो राइनो हॉर्स जो पकड़े गए हैं उनका वजन, मतलब वेट वाइज राइनो हॉर्स बहुत ज्यादा पकड़े गए हैं। अगर आप राइनो हॉर्स की ऑब्वियस सी बात है टोटल क्वांटिटी की बात करो तो वेट में ही उसको मेजर करोगे आप, ठीक है भाई।
पोचिंग में रिडक्शन हुआ है, शिकार में रिडक्शन हुआ है, लेकिन उसके बावजूद भी जो राइनो हॉर्स सीज किए जा रहे हैं वो बहुत ज्यादा है। ये कब बताया गया? तो एक रिपोर्ट पब्लिश की गई एक कन्वेंशन में कंजर्वेशन एजेंसीज की, जो कि पैनामा सिटी में हेल्ड की जा रही थी। इस इन्वेस्टिगेशन में पता चला है कि प्रोलिफिक वियतनामीज और चाइनीज क्रिमिनल नेटवर्क इस पूरी सप्लाई चेन में एक्टिव है। और ये जब राइनो हॉर्स को ट्रांसफर करते हैं ना, इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं ना, तो बिल्कुल डेयरिंग तरीके से करते हैं, मतलब उसको कंसील तक नहीं करते। होता है ना कि एक बैगेज में आप हॉर्न को छुपा के लेके आ रहे हो, जी नहीं, वो छुपाना तक जरूरी नहीं समझते, समझ गए। प्रोडक्ट्स को डिस्गाइज करना तक जरूरी नहीं समझते, क्योंकि वो जिस जगह से भी ट्रांजिट कर रहे होते हैं वहाँ पे कहीं ना कहीं जो भी लोग सामने खड़े हैं उनके साथ उनकी सेटिंग वगैरह होती है, कस्टम ऑफिसर के साथ पैसा वगैरह देके अपना सामान निकाल लेते हैं। तो जो कॉम्प्रिहेंसिव एनालिसिस यहाँ पे की गई है, इसका टाइटल है executive summary of the rhino horn trafficking as a form of transnational organised crime 2012-21 2022 global threat assessment. इसको पेश किया गया था at a meeting of conference of parties organised by the convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora. CITES के कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी में पर्टिकुलर रिपोर्ट पब्लिश की गई। इस रिपोर्ट की पब्लिशिंग में इनपुट्स मिले हैं from the World Wide Fund for Nature, Wild Life Justice Commission. एक जनवरी 2012 से 31 दिसंबर 2021 तक का डाटा कंपाइल किया गया है। 674 राइनो हॉर्न सीजर इंसिडेंट्स देखने को मिले हैं इस डिकेड में, ठीक है, ये भी यहाँ पे बताया जा रहा है। छह कंट्रीज और टेरिटरीज जहाँ पे राइनो हॉर्न की ट्रैफिकिंग सबसे ज्यादा हो रही वो है South Africa, Mozambique, Malaysia, Hong Kong, Vietnam और चाइना। हालाँकि टोटल 50 कंट्रीज और टेरिटरीज में ट्रैफिकिंग देखी गई है। वियतनाम और चाइना में खासा कर देखी गई है। हालाँकि ये बताया गया कि वियतनाम के अंदर जो भी राइनोसेरोस के हॉर्न जा रहे हैं वो फाइनली बेचे चाइनीज बायर्स को ही जा रहे हैं। तो जो सबसे बड़ा डेस्टिनेशन मार्केट है इन राइनोसेरोस के हॉर्न का वो है चाइना। और ये आते कहाँ से? तो अफ्रीका से आते हैं, ठीक है ना भाई। अफ्रीका में ऑब्वियसली बात है वाइल्ड लाइफ में राइनोसेरोस के हॉर्न्स निकाले जाते हैं और फिर इनको ट्रांसपोर्ट करके लेके जाया जाता है चाइना। साढ़े सात टन राइनो हॉर्न्स सीज किए गए हैं पिछले एक डिकेड में। और 2017 के बाद हर सीजर का जो एवरेज वेट है ना वो भी बढ़ता नजर आया है। पहले क्या होता था कि कॉमर्शियल एयरलाइन में जो पैसेंजर होता था वो एक या दो राइनोसेरोस के हॉर्न लेके जाता था, लेकिन अब तो एयर कार्गो में बड़े-बड़े शिपमेंट्स में राइनोसेरोस के हॉर्न्स जा रहे हैं और कभी-कभी जब सीज हो जाते हैं तो इस प्रकार की न्यूज हमको सुनने को मिलती है। और अब तो जो पैसेंजर्स हैं और जो एयर कार्गो में एक्सपोर्ट स्टाफ है वो कंसील भी नहीं कर रहा है राइनोसेरोस के हॉर्न को, ठीक है ना, ओपनली लेके जा रहा है, क्योंकि उनकी पहले से ही सेटिंग होती है, पहले से ही कस्टम ऑफिसर्स के साथ वो डील करके रखते हैं, यहाँ भाई राइनोसेरोस के हॉर्न लेके आऊँगा, यहाँ से निकलूँगा, मुझे निकाल देना, मुझे रोकना मत। जो डीलिंग होती है वो we chat app पे नहीं होती, we chat app पे सरकार जल्दी पकड़ लेती, सरकार चाइना की ऐप है, व्हाट्सएप, टेलीग्राम और सिग्नल पे सारे मैसेजेस को इधर उधर किया जाता है। फिर नेक्स्ट, फाइनेंस मिनिस्टर ने नेशनल इन्वेस्टमेंट और इंफ्रास्ट्रक्चर फंड से यह बोला है कि नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन के अंदर जो प्रोजेक्ट्स हैं, मैं थोड़ा इसकी विंडो ठीक कर दूं, रिकॉर्डिंग विंडो। हाँ, तो भैया फाइनेंस मिनिस्टर जी ने यह बोला है कि नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन के अंदर जो प्रोजेक्ट्स हैं, पीएम गति शक्ति के अंदर जो प्रोजेक्ट्स हैं, नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर कॉरिडोर के अंदर जो प्रोजेक्ट्स हैं, इनकी फाइनेंसिंग के लिए कोशिश करिए कि प्राइवेट कैपिटल आए, जो प्राइवेट इन्वेस्टर्स हैं वो अपना पैसा यहाँ पे लगाएं। नेशनल इन्वेस्टमेंट और इंफ्रास्ट्रक्चर फंड की ओन की गई दो कंपनीज, देखिए दो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज जिसकी आप कह लो ओनरशिप में मेजॉरिटी स्टेक एनआईआईएफ का है। इन पर्टिकुलर कंपनी का जो लोन पोर्टफोलियो है ना, वो पिछले तीन सालों में बयालीस सौ करोड़ से छब्बीस हजार करोड़ हो गया। मतलब इन दो एनबीएफसी ने छब्बीस हजार करोड़ के लोन बांटे हैं और वो लोन अभी भी नॉन परफॉर्मिंग एसेट नहीं हुए हैं, मतलब वो प्रॉपर प्रॉफिटेबल एसेट है। तो इस कंटेक्स्ट में एनआईआईएफ के कॉन्सेप्ट में एक पोटेंशियल नजर आ रहा है और फाइनेंस मिनिस्टर एनआईआईएफ के ऑफिशियल से बोल रही हैं कि भाई national infrastructure pipeline, PM Gati Shakti और नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर कॉरिडोर के अंदर जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं उनके लिए प्राइवेट इन्वेस्टमेंट लेके आओ। अभी रिसेंटली एनआईआईएफ ने अपना पहला बाईलेटरल फंड शुरू किया है, इंडिया जापान फंड, जिसमें एनआईआईएफ से तो पैसा आएगा ही, Japan bank for international development से भी पैसा आएगा। तो एनआईआईएफ की टीम का काम क्या है कि इंडिया और दुनिया भर के प्राइवेट इन्वेस्टर्स से बात करो और उनको पोटेंशियल इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज और रिटर्न्स दिखा के उनका पैसा इंडिया के इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्ट कराने की कोशिश करो। एनआईआईएफ एक गवर्नमेंट बैक्ड एंटिटी है, long term capital country India के इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर के लिए मोबिलाइज करती है। भारत सरकार का 49% स्टेक है एनआईआईएफ में, बाकी फॉरेन और डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स का है। ठीक है ना भाई, आप कह सकते हो कि एनआईआईएफ इंडिया का क्वासी सोवरेन वेल्थ फंड है। दिसंबर 2015 में as a category two alternate investment fund इसको बनाया गया था। ठीक है भाई, तो ये बात है। अब आ जाते हैं अपने एडिटोरियल डिस्कशन में। पहला एडिटोरियल डिस्कशन पॉलिटिकल फाइनेंसिंग को लेके। अब देखिए इसमें थोड़ा आइडियोलॉजिकल तरीके से चीजें लिखी हुई हैं, कोई एक बहुत प्रॉपर व्यू पॉइंट इन्होंने नहीं दिया है और ना ही कोई करंट की आप कह लो इन्होंने हैपनिंग बताई। पॉलिटिक्स में करप्शन की यहां पे बात कर रहे हैं। पॉलिटिक्स के करप्शन की किस प्रकार से बात कर रहे हैं, तो देखिए भाई इंस्टीट्यूशनलाइज तरीके से आज की डेट में करप्शन हो रहा है ये बोल रहे हैं, और वो किसके थ्रू बोल रहे हैं भाई, इलेक्टोरल बॉन्ड्स के थ्रू बोल रहे हैं। जो हमारा पॉलिटिकल सिस्टम है उसमें पॉलिटिकल फंडिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है, चाहे वो रूलिंग पॉलिटिकल पार्टी की फंडिंग हो, चाहे वो अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी की फंडिंग हो। अब ये जो पॉलिटिकल कंपटीशन होता है अलग-अलग पार्टीज में, वो तीन तरीके का होता है। एक तो इंस्टीट्यूशनल होता है जिसमें रूलिंग और अपोजिशनल पार्टीज अपने आप में एक दूसरे के साथ कंपीट करती हैं। एक ऑर्गेनाइजेशनल होता है जिसमें एक पार्टी के अंदर जो अलग-अलग प्लेयर्स हैं, पॉलिटिकल मेंबर्स हैं, वो आपस में कंपीट करते हैं। एक आइडियोलॉजिकल होता है, मतलब अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज अपनी अपनी आइडियोलॉजी के बेसिस पे कंपीट कर रही हैं। कोई लेफ्टिस्ट है, कोई राइटिस्ट है, कोई कम्युनिस्ट है।
लेकिन इन सारी ही तरीके के पॉलिटिकल पार्टीज में एक चीज कॉमन होती है, वो है पॉलिटिकल फाइनेंस को मोबिलाइज करना। और यहाँ पे रोल आ जाता है इलेक्टोरल बॉन्ड्स का। ऑथर यहाँ पे बोल रहा है कि इलेक्टोरल बॉन्ड्स ने ग्राउंड लेवल पे सिचुएशन कुछ ऐसी कर दी है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पास ज्यादा ताकत बची नहीं है और एक इंफॉर्मेशन एसिमेट्री क्रिएट हुई है रूलिंग और अपोजिशन पार्टीज में। खास बात दोस्तों ये है कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया सरकारी बैंक है, यहाँ से आपको इलेक्टोरल बॉन्ड्स खरीदने। अब सही बात है कि चूँकि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया सरकार के अंदर है तो सरकार स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से सारे फैक्ट्स, फिगर्स, एनालिसिस सब कुछ मांग सकती, स्टैटिस्टिक्स मांग सकती, लेकिन अपोजिशन पार्टी नहीं मांग सकती। तो कौन सा बिजनेस हाउस किस पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन कर रहा है इलेक्शन की, ये केंद्र की सरकार को तो पता चल जाएगा, रूलिंग पार्टी को तो पता चल जाएगा, बट अपोजिशन पार्टी को पता नहीं चल पाएगा। तो उस केस में पॉलिटिकल ब्लेम गेमिंग और वेंडेटा में रूलिंग पार्टी एक एज में आ जाएगी। एक बात तो ये बताएगी। दूसरा, डिसेंट्रलाइजेशन की बजाय यहाँ पे सेंट्रलाइजेशन हो रहा है, इकोनॉमिक कैपिटल का नैरो कंसंट्रेशन हो रहा है, जिसके चलते जो पॉलिटिकल कंपटीशन है ना वो यहाँ पे अफेक्ट हो रहा है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप देखो 2018-19 फाइनेंशियल ईयर में 5851 करोड़ के इलेक्टोरल बॉन्ड्स बेचे गए, जिसमें से 80% रिडीम किए गए दिल्ली में। मतलब कि अब रीजनल पॉलिटिकल पार्टी के जो यूनिट्स हैं उनको केंद्र की लीडरशिप के ऊपर डिपेंडेंट होना पड़ेगा। मतलब फॉर एग्जांपल अगर आप भारतीय जनता पार्टी की बात कर लो तो भारतीय जनता पार्टी के पास जो भी ज्यादातर आप कह लो डोनेशंस आ रहे हैं इलेक्टोरल बॉन्ड्स के थ्रू, वो रिडीम कहाँ हो रहे होंगे? दिल्ली में हो रहे होंगे। दिल्ली में बैठती है बीजेपी की लीडरशिप। अब वो बीजेपी की लीडरशिप दिल्ली की डिसाइड करेगी कि रीजनल यूनिट्स के पास कितना पैसा जाएगा। पहले क्या था कि बीजेपी की रीजनल यूनिट्स अपने लोकल पॉलिटिकल प्लेयर्स के थ्रू पैसा ले सकती थी डोनेशन में। अब वो लोकल जो प्लेयर्स हैं वो भी इलेक्टोरल बॉन्ड ही खरीदेंगे जो कि रिडीम होगा दिल्ली में। तो यहाँ पे सेंट्रलाइजेशन बढ़ गया है हर पॉलिटिकल पार्टी में, चाहे वो बीजेपी हो चाहे वो कांग्रेस हो। कांग्रेस भी अपना इलेक्टोरल बॉन्ड के थ्रू आया हुआ पैसा कहाँ पर रिडीम करेगी? दिल्ली में। ऊपर से इलेक्टोरल बॉन्ड्स है ना, वो चीजों को टिल्ट कर रहे हैं in the favour of ruling party. जैसे फॉर एग्जांपल ऐसा बोला गया कि 2019-20 में जितने भी टोटल इलेक्टोरल बॉन्ड का पैसा आया 75% गया भारतीय जनता पार्टी के पास, कांग्रेस के पास केवल 9% पैसा गया। तो इससे ये पता चलता है कि रूलिंग पार्टी की फेवर में जा रहा है। तो ये जो इलेक्टोरल बॉन्ड्स है उसने कहीं ना कहीं कॉम्पिटिशन को अफेक्ट किया है। एक तो अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज में कंपटीशन को अफेक्ट किया, फिर पॉलिटिकल पार्टी के अंदर कंपटीशन को अफेक्ट किया, और आइडियोलॉजी के बेसिस पे भी कहीं ना कहीं वो पॉलिटिकल पार्टीज को अफेक्ट कर रहा है। ये सब बातें यहाँ पे बोली गई हैं। पहले अब बीजेपी के रिस्पेक्ट में बोला गया कि पहले बीजेपी के जो वोट बेस हुआ करता था वो होते थे स्मॉल बिजनेसेस। अब कहीं ना कहीं बीजेपी ने जो डिसीजंस लिए हैं जीएसटी जैसे, उसके चलते स्मॉल बिजनेसेस बहुत ज्यादा इफेक्ट हुए हैं, बड़े बिजनेसेस को फायदा हो रहा है। तो बीजेपी के ऊपर ये इल्जाम लगाया जा रहा है कि पहले जब ये लोग स्टेट लेवल पे खेला करते थे तब छोटे बिजनेसेस के साथ इन्वॉल्व हुआ करते थे, अब बड़े लेवल पे आ गए तो बड़े कॉर्पोरेट्स के बारे में छोड़ सोच रहे हैं, छोटे प्लेयर्स को साइडलाइन कर दिया है। तो इस प्रकार की बहुत सी बातें यहाँ पे बोली गई हैं। नेक्स्ट आ जाते हैं प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, द फ्री ग्रेन्स स्कीम। देखिए जो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना है इसको और तीन महीने के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। जो लेटेस्ट एक्सटेंशन है वो किया गया था लेट सितंबर 2022 में, तो अक्टूबर नवंबर दिसंबर ये तीन महीने और चलेगी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। अब जब ये तीन महीने के लिए एक्सटेंड की गई तो बहुत से सवाल उठे, बहुत सी कंट्रोवर्सीज उठी। जो केंद्र की सरकार का एक्सपेंडिचर डिपार्टमेंट है इसने अपनी जून की रिपोर्ट में बोला था कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को एक्सटेंड मत करिए, हमारे पास पैसा नहीं है। और चूंकि पैंडेमिक समय पे स्कीम की जरूरत थी, अब पैंडेमिक का उतना क्रिटिकल टाइम नहीं चल रहा, तो अब इस स्कीम के एक्सटेंशन की जरूरत नहीं है। लेकिन, लेकिन बहुत सारे प्लेयर्स का यह भी बोलना है कि चूंकि फरवरी 2022 से रशिया यूक्रेन की जंग आ गई है, दुनिया भर में सप्लाई चेन हिली हुई है, तो नहीं भाई आपको ये स्कीम एक्सटेंड करनी चाहिए। तो अलग-अलग लोगों के अलग-अलग व्यू पॉइंट। अब प्रॉब्लम यह है दोस्तों कि अक्टूबर से नवंबर, ये जो अक्टूबर नवंबर दिसंबर वाला समय था जब प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को एक्सटेंड किया गया, सरकार का यह बोलना था कि भाई फेस्टिविटीज का समय है, हम नहीं चाहते कि लोग इस समय पे भूखे रहें, तो 80 करोड़ लोगों को यहाँ पे बेनिफिट दे दिया गया। अब ऑथर ये बोल रहा है कि इन सब चीजों का एक पॉलिटिकल एंगल है। अगर आपने अक्टूबर से दिसंबर 2022 में स्कीम को एक्सटेंड किया तो दिसंबर 2020 से अप्रैल 2021 में क्यों नहीं किया? उस समय पे भी तो फेस्टिविटीज थी, और उस समय अगर आप देखो तो फर्स्ट और सेकेंड लेयर भी डोमिनेंट हो रही थी, अ, कोविड पैंडेमिक की। तो जब कोविड पैंडेमिक की इतनी खतरनाक लहर चल रही थी, पहली लहर खत्म हुई थी, दूसरी लहर की शुरुआत हो रही थी, उस समय पे तो आपने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना चलाई नहीं, और आज की डेट में अक्टूबर नवंबर दिसंबर 2022 जब कोविड के लेयर नहीं है तो आप चला रहे हो। मतलब कहीं ना कहीं आपके पॉलिटिकल कंपल्शन हैं। क्यों? क्योंकि हिमाचल प्रदेश और गुजरात में इलेक्शन आने वाले हैं, उत्तर प्रदेश में जो असेंबली इलेक्शन जीती है बीजेपी सरकार, उसका क्रेडिट कहीं ना कहीं पीएमजीकेएवाई को दिया जा रहा है। और दिसंबर 2020 से अप्रैल 2021 में जब भारत सरकार ने पीएमजीकेएवाई को डिसकंटिन्यू किया था, उस समय इलेक्शंस थे वेस्ट बंगाल, केरला, तमिलनाडु में, और केंद्र की सरकार कहीं ना कहीं जानती है कि वेस्ट बंगाल, केरला और तमिलनाडु में उनका जीतना उतना आसान नहीं है, इसलिए उन्होंने स्कीम को डिसकंटिन्यू कर दिया। और मई 2021 में जब आप फिर से प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को लेके आए, तब से ये स्कीम कंटिन्यूअसली चल रही है। मतलब ये स्कीम आप कौन से बेसिस पे चला रहे हो, कौन से इकोनॉमिक रेशनल पे चला रहे हो? क्या आपने कोई प्रॉपर कमेटी बनाई है? आप जो डिसीजन ले रहे हो स्कीम को डिसकंटिन्यू करने का या कंटिन्यू करने का, आप कौन से बेसिस पे ले रहे हो? ये क्वेश्चन कर रहा है यहाँ पे ऑथर सरकार से। ऑथर का बोलना है कि भाई ऑलरेडी अंत्योदय अन्न योजना के अंदर और प्रायोरिटी हाउस होल्ड कैटेगरी के अंदर लोगों को बेनिफिट दिया जाता है। अंत्योदय अन्न योजना में 35 किलो पर मंथ पर फैमिली और प्रायोरिटी हाउस होल्ड में 5 kilo per month per person.
और उसके अलावा अगर आप देखो तो यहाँ पे प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना का बेनिफिट। अभी के लिए अगर आप देखो तो ये जो तीन महीने का एक्सटेंशन दिया गया अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर 2022 में, 122 लाख टन यहाँ पे फूड ग्रेन्स बांटे जाएँगे। टोटल फूड ग्रेन का एलोकेशन पीएमजीकेएवाई में हो चुका है 1121 लाख टन, 1121 लाख टन, एक लाख एक हजार, one thousand one hundred twenty one. Total जो खर्चा होगा अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर 2022 में स्कीम को इंप्लीमेंटेशन का, वो होगा 44,762 करोड़। अब तक जब से प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना स्कीम चलाई गई, टोटल खर्चा ऑलरेडी हो चुका है 3.91 लाख करोड़ का। तो भैया सबसे खास बात दोस्तों यहाँ पे ये है, ऑथर बोल रहा है कि एक प्रॉपर कमीशन आप अपॉइंट करिए, उस कमीशन की एनालिसिस और स्टडी के आधार पर किसी इस प्रकार की फूड डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम को इंप्लीमेंट किया जाना चाहिए, ना कि पॉलिटिकल कंपल्शंस के बेसिस पे कि जब किसी राज्य में इलेक्शन आ रहे हैं तब आपने स्कीम को चला दिया, जब आपके फ्रेंडली राज्य में इलेक्शन नहीं आ रहे तब आपने स्कीम को हटा दिया। ये यहाँ पे नहीं होना चाहिए। There should be a proper objective and subjective criteria on the basis of which a scheme should be implemented on ground. ये यहाँ पे बोला जा रहा है। तो सरकार को एक कमीशन बनाना चाहिए, उस कमीशन के आधार पर एक स्कीम को चलाया जा रहा है, अगर कंटिन्यू किया जा रहा है तो उसके प्रॉपर व्यू पॉइंट सबमिट करने चाहिए। क्योंकि देखिए क्या है, आज की डेट में कोविड उतना नहीं फैल रहा है। एक प्रायोरिटी हाउस होल्ड के अंदर आने वाले इंडिविजुअल के पास अगर पीएमजीकेएवाई का बेनिफिट जोड़ दिया जाए तो हर महीने 50 किलो राइस आ जाएगा, जिसमें से 25 किलो फ्री होगा। क्योंकि अगर आप बात करो तमिलनाडु की, तो तमिलनाडु में पिछले 10 सालों से प्रायोरिटी हाउस होल्ड वालों को राइस फ्री में मिल रहा है। तो 50 किलो राइस ये अपने घर में स्टोर कहाँ करेंगे? क्या एक गरीब फैमिली के पास अपने घर में 50 किलो राइस स्टोर करने की भी जगह है? ये सब फैक्टर्स भी हमें कंसीडर करने हैं। इन पर्टिकुलर स्कीम्स का बेनिफिट किन लोगों को मिल रहा है, ये पेरूज करना बहुत जरूरी है। और ये आज की डेट में पॉसिबल है। आज की डेट में बहुत सारे टेक्नोलॉजिकल टूल्स अवेलेबल हैं। पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन शॉप्स को आधार कार्ड और बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन के साथ जोड़ा गया है। तो सरकार के लिए ये क्वांटिफाई करना बहुत जरूरी है कि एक्चुअली में गरीब कौन है और जो ये फूड स्कीम्स है, ग्रेन्स हैं, ये एक्चुअली में जरूरतमंदों के पास पहुँचे, ना कि किसी के पास भी पहुँचे। तो ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। फिर एक्सपोर्ट की श्रिंकिंग को लेके एक आर्टिकल है। अभी आपको पता है कि अक्टूबर में जो एक्सपोर्ट्स हैं फरवरी 2021 से लेके अब तक काफी गिरे हैं। मतलब पिछले 20 महीनों में अगर आप देखो तो 30 बिलियन डॉलर से ज्यादा के एक्सपोर्ट रहे। ओके, अभी वो 30 बिलियन डॉलर से नीचे आ गए। ओके, सितंबर 2022 में 22 के कंपैरिजन में अक्टूबर 2022 के एक्सपोर्ट 16% कम है और अक्टूबर 2021 के कंपैरिजन में अक्टूबर 2022 के एक्सपोर्ट 16.7% कम है। Engineering goods, pharmaceuticals, chemicals, gems, jewellery, textile, handloom सब में जो हमारे एक्सपोर्ट हैं वो घटे हैं, जबकि इंपोर्ट 5.7% ईयर ऑन ईयर बढ़े हैं। जो अक्टूबर 2022 की ट्रेड डेफिसिट है ना, वो पहुँच चुकी है 26.9 बिलियन डॉलर पे, 50% बढ़ चुकी है।
अब ये अलग बात है कि इंपोर्ट भी थोड़ा मॉडरेट कर रहे हैं, इंपोर्ट उतना एग्रेसिवली बढ़ नहीं रहे। पिछले चार महीनों में सीक्वेंशियली देखा गया कि इंपोर्ट्स थोड़ा सा मॉडरेट हो रहा है। उसका रीजन ये है कि एक तो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के दाम कम हुए हैं, ऊपर से पेट्रोलियम प्रोडक्ट का इंपोर्ट भी कम हुआ है, क्योंकि डिमांड उतनी ज्यादा इस समय पे है नहीं। लेकिन non gold non oil import भी कम हुए हैं। लेकिन ये हमेशा पॉजिटिव नहीं होता। अगर non oil non gold import कम हो रहे हैं, मतलब डोमेस्टिक डिमांड थोड़ी कम हुई है। इंडिया की ट्रेड डेफिसिट इस समय तक इस फाइनेंशियल ईयर में 175 बिलियन डॉलर हो चुकी है। पिछले साल इस समय तक 94.2 बिलियन डॉलर थी। और चूंकि विंटर्स आ रहे हैं तो विंटर्स के समय पे हमारे जो ऑयल और एनर्जी के इंपोर्ट्स हैं वो बढ़ेंगे, तो डेफिसिट लेवल स्टेबलाइज होगा, इस बात के चांसेस अभी थोड़े कम ही लग रहे हैं। अब कहीं ना कहीं अगर आप देखो तो इंडिया का एक्सपोर्ट मार्केट कम क्यों हो रहा है? कुछ एक्सपर्ट्स ये बोल रहे हैं कि भाई जो प्री दिवाली और दीपावली के मंथ होते हैं उसमें एक्सपोर्ट गैप पांच बिलियन डॉलर से ज्यादा का होता है। तो यही बताया जा रहा है भाई कि ओवरऑल दीपावली का महीना जो था और उससे पहले का जो महीना था, अब एक्सपोर्ट थोड़ा गड़बड़ होगा। लेकिन क्या है ना, ऑथर का सिंपली यहाँ पे ये बोलना है कि इस समय पे डोमेस्टिक इकोनॉमी और इंटरनेशनल इकोनॉमी बहुत वाइड रेंजिंग फैक्टर्स पे डिपेंडेंट है। दुनिया भर की इकोनॉमी में इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, उसके चलते लोगों की परचेजिंग पावर कम हो रही है, तो वो कम परचेज कर रहे हैं, डिमांड कम हो रही है, तो ऑब्वियस सी बात है उस डिमांड को पूरा करने के लिए जो इंडियन एक्सपोर्ट्स जा रहे थे वो भी यहाँ पे कम होंगे। तो किसी एक पर्टिकुलर फैक्टर से कि हाँ भाई दिवाली आ गई तो दिवाली में एक्सपोर्ट बढ़ा, उससे पहले कम था, जस्टिफाई नहीं कर सकता, क्योंकि बहुत सारे अलग-अलग फैक्टर्स को आपको कंसोलिडेशन में देखना पड़ेगा। यहाँ पे भारत सरकार की कुछ पॉलिसीज को भी क्रिटिसाइज किया जा रहा है। इंडिया के स्टील एक्सपोर्ट्स के ऊपर आपने एक एक्सपोर्ट ड्यूटी लगा दी, ये ठीक नहीं है। इससे आप डोमेस्टिक मार्केट में स्टील की कम नहीं पड़ने देना चाहते हो। लेकिन होता यह है कि इंडिया चाइना और जापान जैसी कंट्रीज से और ज्यादा स्टील इंपोर्ट करने लगता है, जो कि हमारे इंपोर्ट बिल को बढ़ा देता है। तो ये सब बातें हैं। फाइनेंस मिनिस्ट्री को एक्सटर्नल प्रेशर्स भी देखने की जरूरत है। At the same point of time ये भी इंश्योर करने की जरूरत है कि एक्सपोर्टर्स के सामने कुछ अनड्यू आप कह लो इंस्ट्रक्शंस मत लगाओ, क्योंकि वो एक्सपोर्टर्स जो इंडिया से स्टील एक्सपोर्ट कर रहे हैं वो बड़ी मुश्किल से एक्सपोर्ट ऑर्डर ढूंढ रहे हैं, और उनके एक्सपोर्ट ऑर्डर में भी क्लॉज लगा दोगे अगर आप एक्सपोर्ट ड्यूटी का, तो चीजें प्रॉब्लमेटिक हो सकती हैं। और इंपोर्ट पे तो हम वैसे भी हैविली डिपेंडेंट हैं, तो इंपोर्ट को प्रायोरिटी से हटाने के लिए हम एक्सपोर्ट्स को कॉम्पिटिटिव करना पड़ेगा, तो एक्सपोर्ट्स के ऊपर बेकार की ड्यूटी व्यूटी लगाना ठीक नहीं है। ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। फिर डोनाल्ड ट्रंप ने रिसेंटली अपने मारा लागो रिजॉर्ट फ्लोरिडा में अनाउंस कर दिया कि हम अमेरिका को फिर से ग्रेट बनाएंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। अब ये जब मिड टर्म इलेक्शंस हुए तो सबको लगा कि ग्रैंड ओल्ड पार्टी यानी कि रिपब्लिकन पार्टी की ग्रैंड वेव आएगी, ये सब जीत जाएंगे, लेकिन ये केवल हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में मेजॉरिटी बना पाए, सेनेट में मेजॉरिटी नहीं बना पाए। हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में भी जो उनकी मेजॉरिटी है वो बहुत छोटी ही है।
फिर ग्रैंड ओल्ड पार्टी के अंदर से अब डोनाल्ड ट्रंप के प्रति उतना सपोर्ट निकल के नहीं आ पा रहा है। डोनाल्ड ट्रंप अपने आप को 2024 का प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट दिखा रहे हैं on behalf of Republican Party, but actually में इनके साथ कंपीट करने के लिए कुछ और प्लेयर्स भी सामने निकल के आ चुके हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल एक इंडिविजुअल है डी सैंटिस, फ्लोरिडा के गवर्नर रॉन डी सैंटिस, ये यहाँ पे कंपीट कर सकते हैं डोनाल्ड ट्रंप के साथ। तो डोनाल्ड ट्रंप की इंपॉर्टेंस के रिस्पेक्ट में एक आर्टिकल है। नो डाउट डोनाल्ड ट्रंप उतने इफेक्टिव नहीं रह गए जितने 2016-2020 में थे, बट अभी भी डोनाल्ड ट्रंप की जो पॉलिसीज हैं, जो पॉलिटिक्स है, वो कहीं ना कहीं अमेरिकन्स को अपील कर दी है। जो अमेरिकन का वर्किंग क्लास तबका है वो कहीं ना कहीं डोनाल्ड ट्रंप के प्रति देखता है एक पॉजिटिव इमेज के साथ। तो इन सब चीज़ों को कंसीडर करने की जरूरत है while calculating the intricacies of American politics. तो ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। तो अभी के लिए आर्टिकल में इतना ही है दोस्तों। बहुत ज़्यादा हॉलिस्टिक न्यूज़ नहीं दिखी तो मैंने आपके साथ डिस्कस नहीं की। रिजर्वेशन के रिस्पेक्ट में एक आर्टिकल था, वो मैंने आपके साथ यहाँ पे डिस्कस नहीं किया है। जो मेन आर्टिकल था वो डेमोक्रेसी के रिस्पेक्ट में था, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के रिस्पेक्ट में था, एक्सपोर्ट्स के रिस्पेक्ट में था और डोनाल्ड ट्रंप के रिस्पेक्ट में था, जो डिस्कस कर लिया। कुछ में बहुत ज़्यादा हॉलिस्टिक पॉइंट्स होते नहीं है, तो एक दो पॉइंट्स बता के मैं आर्टिकल को खत्म करता हूँ। I hope आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला हो। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में देखे जाइएगा, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिएगा, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोग साथ लेक्चर को शेयर करें। Have a great day friends, good bye. ध्यान रखिए अपना, पढ़ते लिखते रहिए।